नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो रोज़ सुबह नाश्ते में अगर आप वही एक जैसी रेसिपी खा के बोर हो गए हो तो आज मैं आपको मुरमुरे और मेथी से बना एक बहुत ही टेस्टी ऐसा नाश्ता लेके आई हूँ जो आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। तो देर किस बात के, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बाउल लेना है और इसमें हमें एक कप मुरमुरे डालने हैं। तो आप यहाँ मुरमुरे की जगह पोहा का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें एक कप बारीक कट की हुई मेथी डालनी है। तो आप यहाँ मेथी की जगह पालक का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें आधा कप बारीक कट हुए धनिया डालनी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें एक चम्मच जीरा डालना है। फिर इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालनी है। फिर आखिर में अभी हमें इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डालना है। तो आप यहाँ गेहूं आटे की जगह चावल आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हो, बेसन या बारीक सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो आप ये सारे आटे मिक्स करके भी ले सकते हो। फिर हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इस रेसिपी के लिए मिश्रण बना लेना है। तो हमें इसका ज़्यादा पतला मिश्रण नहीं बनाना है, थोड़ा गाढ़ा ही बनाना है। तो जिस तरह से हम पकौड़े बनाते हैं तो उस तरह से हमें मिश्रण बनाना है। तो अभी यहाँ ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं और ये मिश्रण बनके तैयार हो चुका है। फिर हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें दो चम्मच तेल डालना है और इस मिश्रण के इसमें हमें इस तरह से पकौड़े डालने हैं। तो अभी मैं इस रेसिपी को सेलो फ्राई करने वाली हूँ, तो चाहो तो आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो। तो अभी हमें पकौड़े दोनों तरफ से अच्छी तरह से ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेने हैं। तो अभी ये रेसिपी दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है और ब्राउन भी हो चुकी है।
तो आप इस तरह से मुरमुरे और मेथी से कुछ अलग तरीके का टेस्टी नाश्ता बना के गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो। नहीं तो आप इसे सिर्फ चाय या कॉफ़ी के साथ एक स्नैक की तरह भी दे सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.